दही में इसको मिला के लगा लो, चेहरे के काले दाग धब्बों से भी छुटकारा मिलेगा और स्किन के ऊपर आएगी गजब की चमक इस पॉलिशिंग से।
हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेखा सिंह, आपका स्वागत है मेरे चैनल Rekha Singh Life पर फिर से एक बार। आशा करती हूँ आप लोग अपना बहुत सारा ध्यान रख रहे होंगे, क्योंकि मेरी फैमिली डीआईवाईज को रेगुलर करती है, क्योंकि मैं रेगुलर लेके आती हूँ इसलिए वो भी रेगुलर ही इनको करते हैं। बस इसी तरह से रेगुलर रहिए, अपनी स्किन का केयर करते रहिए, आपकी स्किन अपने आप ही चमकने लगेगी, हेल्दी दिखेगी। हमारी फैमिली 100 के कंप्लीट कर चुकी है, जिसके लिए मैं आप लोगों को बार बार धन्यवाद करना चाहती हूँ, thank you करना चाहती हूँ कि आप लोग का प्यार और फेथ इसी तरह से मेरे साथ बना रहेगा तो हम दूसरा माइलस्टोन भी बहुत जल्दी क्लियर अप कर लेंगे। आज की रेमेडी उनके लिए है जिन्होंने कमेंट किए थे कि दी कालापन बहुत ज्यादा दिख रहा है। देखिए, ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोस अपनी फैमिली के साथ शेयर कर दिए हैं इस कालेपन को हटाने के लिए, लेकिन क्या होता है, सबकी स्किन अलग टाइप की होती है, किसी की स्किन ड्राई होती है, किसी की स्किन ऑयली होती है, तो सबको अलग अलग रेमेडीज सूट करती हैं। लेकिन आज की जो रेमेडी मैं लेके आई हूँ ये ऑयली स्किन वालों के लिए भी है और ड्राई स्किन वालों के लिए भी है। अगर आपकी स्किन के ऊपर खुरदरापन बहुत ज्यादा है, काले दाग धब्बे बहुत ज्यादा हैं, या आपकी स्किन के ऊपर टैनिंग बहुत ज्यादा हो गई है, स्किन के ऊपर ऑयल की वजह से पिंपल के जो निशान रह गए हैं, अगर आप इस चीज से जूझ रहे हैं, इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, तो आज की रेमेडी डेफिनेटली आपके लिए ही है। लेकिन इसके साथ में मैं एजिंग को कैसे भुला सकती हूँ, तो मैंने इसमें तड़का दिया है एजिंग को भी किस प्रकार से आप डिले कर सकते हैं, स्लो डाउन कर सकते हैं, उसके इफेक्ट को किस तरह से कम कर सकते हैं, उसको भी मैंने इसमें यूज किया है। स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी। आपको क्या करना है, आपको एक खाली बाउल ले लेना है। जब तक इस बाउल में मैं सामान डाल रही हूँ तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, रेड वाला जो बटन आपको दिख रहा है, बेल आइकॉन के साथ में कीजिएगा फ्यूचर के भी वीडियोस देखने के लिए। टाइटल, स्टार्टिंग का जो छोटा सा क्लिप है या फिर थंबनेल देख के अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लग गया हो तो एक लाइक अभी दे दीजिएगा, लास्ट में जाते वक्त क्या पता आप भूल जाएं। तो आपको क्या करना है, अब आपको करनी है स्टार्ट रेमेडी। उसके लिए आपको लेना है एक खाली बाउल। अब इस बाउल में हम क्या लेने वाले हैं, इसमें हम लेने वाले हैं ऐसी चीज जो हर किसी के घर में बहुत आसानी से मिलती है, जिसका नाम है बेसन। ये चने की दाल का बेसन है जो कि आप पकोड़े बनाते हैं, कड़ी बनाते हैं, उसके लिए वही बेसन हमें आज लेना है। ये आपकी स्किन के कालेपन को बहुत आसानी से हटा देता है। सिंगल एक बेसन आप किसी काले बर्तन के ऊपर लगा के रात को छोड़ दीजिए, मतलब बहुत लोग के घरों में बर्तन होता है, जल जाता है, आप बेसन उसके ऊपर लगा के छोड़ दीजिए, दो घंटे बाद देखिए वो पूरी की पूरी मैल किस तरह से हट जाएगी, वो कालापन किस तरह से हट जाएगा। बेसन इतना ज्यादा पोटेंट होता है। हम लोग अभी तक इसको बहुत ज्यादा हल्के में लेते थे ना, अब धीरे धीरे इसकी परतें खुल रही हैं। ये हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा काम करता है, पिंपल को आने से रोकता है, ऑयल को बनने से रोकता है, स्किन के कालेपन को हटाता है, एक्ने को रिमूव करता है, स्किन के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई भी इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, उसके ऊपर ये बहुत अच्छे से काम करता है। बैक्टीरिया कहाँ बनते हैं, जहां पर ऑयल बनता है, फेस के ऊपर पिंपल बनते हैं, तो जब ये फेस के ऊपर ऑयल और पिंपल को नहीं बनने देगा, बैक्टीरिया कहाँ से आएंगे, अपने आप ही साफ हो जाएंगे।
अब हम इसमें लेते हैं दूसरी चीज जो हमारी स्किन की रफनेस को हटाएगी। मतलब स्किन के ऊपर अगर बहुत ज्यादा खुरदुरापन आपको हो गया है, स्किन आपको बहुत ज्यादा रफ लग रही है, आप चाहते हैं आपकी स्किन को शाइन करना, ब्राइटन अप करना, स्किन के ऊपर एक चमक देना, तो आपको लेना है चावल का आटा। चावल का आटा के गुण होते हैं आपकी स्किन के एजिंग के ऊपर भी काम करने के, आपकी स्किन की रफनेस को हटाने के, स्किन के उस खुरदुरेपन को खत्म करने के। तो एक चावल का आटा आपकी स्किन के लिए बहुत सारी प्रॉपर्टीज लेके आता है। ये ब्राइटन अप करता है, व्हाइटन अप करता है, आपकी स्किन को टाइट करता है, एजिंग और फाइन लाइंस के ऊपर काम करता है, साथ में आपकी स्किन को पॉलिश भी करता है। तो दोनों चीजें बहुत ज्यादा पोटेंट है, दोनों आपको जरूर लेनी है। इनकेस अगर ये दोनों नहीं है आपके पास तो थोड़े दिन वेट कर लो, पहले मार्केट से ले आओ, उसके बाद कर लेना, क्योंकि इसके बिना तो ये रेमेडी बनने वाली नहीं है। तीसरी चीज जो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मुझे उसकी जरूरत है आज, तो मैं उसको ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो तीसरी चीज क्या है, ऑरेंज पील पाउडर। अगर आपके पास नहीं है आप इसको स्किप कर सकते हैं। विटामिन सी से भरपूर है, लेकिन मुझे ये जरूर चाहिए था। आज मुझे बहुत दिन हो गए थे इसको किए हुए, तो आज मैंने सोचा मैं इसको तो जरूर ऐड करूंगी। नहीं है स्किप कर दीजिए, लेना है तो नीचे मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाके इसको परचेज कर सकते हैं। बहुत सस्ते में मिलता है, ऑनलाइन मिल जाता है बहुत आसानी से। तो मैंने ये लिया है आधा चम्मच ऑरेंज पील, ठीक है जी, पाउडर है ये, ऑरेंज पील का पाउडर। ये तीनों चीजें आज हमारी रेमेडी में सुपर्ब काम करने वाली हैं। अब हमें क्या करना है, अगर आपको नींबू सूट करता है तो आप इसमें नींबू डाल सकते हैं, अगर आपको नहीं सूट करता है आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो हम इसको बनाएंगे किसके साथ, तो मैं इसको बना रही हूँ दही के साथ में, ठीक है। लेकिन सिर्फ दही मुझे नहीं चाहिए, इसके अलावा भी मैं एक चीज और इसमें ऐड करूंगी जो स्किन के लिए बहुत ज्यादा पोटेंट है। अगर आपको अपनी स्किन के ऊपर काले काले बाल दिखाई दे रहे हैं, आप नेचुरल ब्लीच करना चाहते हैं, तो उसको आपको जरूर इसमें ऐड करना है। बहुत लोग होते हैं बोलते हैं मार्केट वाली ब्लीच हमें नहीं सूट करती है, तो जी नींबू आपके घर पे हमेशा रहता है ना, आप नींबू इसमें यूज कर सकते हैं। इनफैक्ट आप नींबू के साथ में ही मसाज भी कर सकते हैं। आप मेरे पी वाले जो वीडियोस हैं उसमें आप जाके देख सकते हैं किस प्रकार से टमाटर, सॉरी मैं नींबू नींबू करे जा रही हूँ, टमाटर आपको डालना है, ठीक है। टमाटर में पाया जाता है विटामिन सी, जो आपके काले दाग धब्बों को हटाता है, ब्लीच करता है आपकी स्किन को, स्किन को पिंक वाला जो ग्लो आपको चाहिए वो आपको देता है और स्किन को एकदम स्मूथ कर देता है। तो हम इसको किस तरह से डालेंगे, मैंने ये कटा हुआ टमाटर लिया है और इसका मैं जस्ट इसी तरह से पल्प ले लूंगी, क्योंकि मैं इसी तरह से कंफर्टेबल हूँ, मैं ऐसे ही ले रही हूँ। आप इसको ग्राइंड करके भी ले सकते हैं, कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। मैंने एक चम्मच इसमें ये ले लिया है, ठीक है। इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट ज्यादा है तो हम इसमें डालेंगे रोज वाटर। रोज वाटर होता है डिस्टिल्ड वाटर, जो आपकी स्किन को हाइड्रेशन देता है, आपकी स्किन को नम करता है। आपकी स्किन के लिए रोज वाटर बहुत अच्छा काम करता है। तो आपको रोज वाटर नॉर्मली भी अपने फेस के ऊपर स्प्रे कर लेना चाहिए दिन में दो से तीन बार, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से आपको इसको बना लेना है।
ये सारी चीजें जो होती है ना, ये सारी की सारी हमारे हर किसी के घर में अवेलेबल होती हैं। स्किन बहुत ज्यादा ऑयली लग रही है, स्किन बहुत ज्यादा काली लग रही है, पसीने की वजह से, तेल की वजह से, चिकनेपन की वजह से, तो आपको इस रेमेडी को जरूर करना है। साथ ही साथ अगर स्किन के ऊपर पॉलिशिंग करना चाहते हैं, पार्टी में जा रहे हैं, कहीं फंक्शन में जा रहे हैं, स्किन पॉलिशिंग करना है, तो आपको इसमें चावल का जो आटा डाला है वो आपकी स्किन के पॉलिशिंग के ऊपर भी बहुत बढ़िया से काम करेगा। ऑप्शन बताती हूँ, अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है, इनकेस इनकेस अगर नहीं है और सिर्फ और सिर्फ आपको पॉलिशिंग करनी है, तो आप इसमें डाल सकते हैं कॉफी। टू रुपीज वाला जो पैकेट आता है उसमें एक चम्मच कॉफी होती है, तो आप वो एक चम्मच कॉफी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये इस प्रकार से आपका जो पेस्ट है बन के तैयार हो जाएगा अच्छे से। अब इसको लगाना कैसे है वो मैं आपको दिखाती हूँ। क्या होता है ना कि लोग इंग्रेडिएंट देख लेते हैं, ठीक है, सोचते हैं हो गया जी चलो, लेकिन उसके बाद उसका रिजल्ट भी देख लेना चाहिए कि आपके ऊपर उसका रिजल्ट कैसा आने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखना चाहिए, बीच में स्किप नहीं करना चाहिए, ठीक है जी। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये मैजिकल पैक बन के तैयार है। ये आपकी स्किन के कालेपन से लेके स्किन को फर्म बनाएगा, एजिंग से निजात दिलाएगा, रिंकल्स के ऊपर काम करेगा। तो बहुत सारी चीजें एक ही रेमेडी में मैं आपके साथ शेयर कर दी। तो आपको ये रेमेडी अच्छी लगी होगी तो अभी तक लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वो जो रेड वाला बटन है बेल आइकॉन के साथ में करिएगा फ्यूचर की वीडियोस देखने के लिए। दोबारा से रिपीट करा दिया है। मेरा नाम है रेखा सिंह, मेरे चैनल का नाम है Rekha Singh Life, ठीक है जी। अगर मुझे थोड़ा पर्सनली जानना चाहते हैं तो आप मेरे Rekha Singh life blog channel के ऊपर जा सकते हैं। वहां पर मैं अपने जो डे टू डे एक्टिविटीज होती हैं वहां पर शेयर करती रहती हूँ। बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं जो वहां पर भी मैं शेयर कर ही देती हूँ कभी ना कभी, तो आप वहां पर जाके मेरे चैनल को प्यार दे सकते हैं अपना। अब हमें क्या करना है, हमें अपने बालों को पहले बांध लेना है क्योंकि बाल गंदे हो जाएंगे और बालों में लग जाएगा तो छूटने में बहुत दिक्कत होती है, ठीक है। तो ये इस तरह से कर लिया। रेमेडी को लगाने से पहले अपने फेस को क्लीन करना चाहिए। मैं तो एक्चुअली क्लीन करके बैठी हूँ, लेकिन तो भी मैं एक बार क्लीन जरूर करूंगी आपके सामने, ताकि आपको लग जाए कि भाई क्लीन अप बहुत ज्यादा जरूरी होता है। किसी भी रेमेडी को लगाने से पहले फेस को क्लीन कर लेना जरूरी होता है। हो सकता है मेरे फेस के ऊपर थोड़ा सा ऑयल आ गया हो, क्योंकि मैं अभी दस मिनट के लिए किचन में चली गई थी, मुझे कुछ काम था, हस्बैंड जा रहे थे ऑफिस, ऐसे तो नाश्ता सारा बना दिया था लेकिन तो भी निकाल विकाल के तो देना ही पड़ता है, तो वो उतनी देर मैं किचन में थी, ऑयल वगैरह आ ही जाता है फेस के ऊपर, ठीक है जी। तो ये हो गया क्लीन अच्छे से, निकला नहीं कुछ भी एक्चुअली, पर ठीक है चलो। तो ये हो गया हमारा क्लीन। अब हम लगाते हैं, किस तरह से लगाना है ये आप देख लीजिए। अच्छा, इसको लगाने के बाद में जो रिजल्ट आता है ना वो तो सुपर्ब आता है, क्योंकि मैं इसको बहुत बार कर चुकी हूँ और मुझे इसका रिजल्ट हर बार बहुत बढ़िया मिलता है। स्किन को एकदम स्मूथ कर देता है, स्किन के कालापन तो बहुत दूर की बात है, टैनिंग वगैरह अगर स्किन के ऊपर हो जाती है ना तो आप इसको रेगुलर कर लो।
रेगुलर इन द सेंस अभी क्वेश्चन आएंगे मैम इसको हम कब करें, आप वीडियो में बताए नहीं, तो इसको आप वीक में दो से तीन बार कर लो। अगर आपका धूप में जाने का रेगुलर काम है, रोज जाते हो, तो आप इसको रोज लगा लो, कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, कोई इसमें नुकसान वाली बात नहीं है। आपका रोज धूप में जाना है, आप इसको रोज कर सकते हो। या शाम को जब आप घर आते हो ना, तब तो आप इसको डेफिनेटली करो, क्योंकि पूरे दिन की जितनी भी चिकनापन होगा, मैल डर्ट पोल्यूशन होगा, वो सारा का सारा एक बार में ही हट जाएगा। एंड बिलीव में दोस्तों, मैं गारंटी लेती हूँ इस बात की, आप इसको जब वॉश करेंगे ना, आपको साबुन लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इतना मैं गारंटी लेती हूँ आपको, मैं बता रही हूँ आपको, क्योंकि मैं रेगुलर अपने डीआईवाई को देखती हूँ, करती हूँ, और जिस डीआईवाई के ऊपर मुझे फुल फेथ होता है ना, उसकी मैं गारंटी लेती हूँ। इसी प्रकार से इस पैक की मैं गारंटी लेती हूँ कि आप अगर इसको लगाएंगे और वॉश करेंगे, उसके बाद आपको अपने फेस के ऊपर सोप की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अब मैं ये भी बता दूं कि ये किस एज के लोगों को लगाना है। ये हर एज के बच्चों को भी लगा सकते हैं, बड़ों को भी लगा सकते हैं। ये हर स्किन टाइप को सूट करेगा, चाहे आपकी स्किन ऑयली है, चाहे आपकी स्किन ड्राई है, ये हर स्किन टाइप के लिए है। बस आपको ड्राई स्किन वालों के लिए क्या करना होता है वो मैं आपको आगे बताती हूँ। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको इस पैक को लगा हटाने के बाद में क्या करना है ये मैं आपको अभी आगे बताती हूँ, ठीक है जी। तो ये अभी लगा लिया हमने। इसी तरह से अगर आपको स्क्रब करना है, आपने स्क्रब नहीं किया है, दो से तीन दिन हो गए हैं, तो आप यहाँ पर मसाज कर सकते हैं, ठीक है। मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैंने अभी कल ही स्क्रब किया था बहुत बढ़िया से, लेकिन अगर आपने स्क्रब नहीं किया है तो आप इसको स्क्रब कर सकते हैं। दो से तीन मिनट की स्क्रबिंग कर लीजिए, आपके चेहरे की उस टैनिंग को हटाएगा। चेहरे के ऊपर अगर पिंपल है, उसके ऊपर पिंपल के ऊपर जो जो लोग इस बात से सहमत होंगे प्लीज मुझे कमेंट जरूर करना, कौन लोग इस बात से अग्री करते हैं कि जब पिंपल ड्राई होने लगते हैं उसके ऊपर एक स्किन बन जाती है, ठीक है। उस स्किन जो होती है ना, जो स्किन होती है ना, वो बहुत गंदी लगती है, उखड़ी उखड़ी सी लगती है। तो जब भी हम स्क्रब करते हैं ना, वो जो उखड़ी हुई स्किन होती है ना, जो डेड स्किन होती है, वो हट जाती है स्क्रबिंग से। तो कौन कौन लोग सहमत है प्लीज मेरे को कमेंट करना कि आपके साथ भी ऐसा हुआ है कि नहीं हुआ है। को वो पॉलिशिंग कर देता है स्क्रब, आपकी स्किन के कालेपन को हटा देता है, व्हाइट एंड ब्लैक हेड अगर स्किन के ऊपर है वो हट जाते हैं, खुरदुरापन हट जाता है, स्किन एकदम सॉफ्ट स्मूथ सप्पल हो जाती है, बहुत सॉफ्ट लगने लगती है। तो ये देखिए इस तरह से हमने लगा लिया। अब मैं आपको मिलती हूँ इसको सुखाने के बाद में, ठीक है। और उसके बाद में मैं आपको बताती हूँ ड्राई स्किन वाले अपनी स्किन के ऊपर ऐसा क्या लगाएं कि इस पैक को करने के बाद में उनकी स्किन ड्राई ना लगे, सॉफ्ट लगे। तो मिलती हूँ दस मिनट के बाद में। इसको आपको दस मिनट तक रखना है, ठीक है जी। देखा, बोला था मैंने इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। आपको पहली बार में अपनी स्किन के ऊपर रिजल्ट दिखेगा और मैं आपके सामने पहुंच रही हूँ, आप देख सकते हैं।
आती हूँ ड्राई स्किन वालों के लिए वो वाली क्रीम जो कि मैंने आपको पहले बताई है। ये जो स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है, इस वीडियो के ऊपर आपने क्लिक करना है इस क्रीम को बनाने के लिए। जिसकी भी स्किन ड्राई रहती है वहां पर फाइन लाइन्स और रिंकल्स ज्यादा दिखाई देते हैं, तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयर जरूर करना चाहिए अपनी स्किन के ऊपर। तो इस क्रीम को आपको बना के रोज रात को सोने से पहले अप्लाई करना है। आंखों के आसपास करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर रिंकल्स और फाइन लाइन्स ज्यादा बनती हैं। ये क्रीम आपकी आंखों की पफीनेस के ऊपर भी काम करेगी और डार्क सर्कल के ऊपर भी, भी काम करेगी, एजिंग के इफेक्ट को कम करेगी और स्किन को सॉफ्ट एंड सपल बनाएगी। आशा करती हूँ आज की ये रेमेडी आपको पसंद आएगी। इस क्रीम को आपको बना के जरूर रखना है। इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है जो कि मैं आपको आई बटन पे दे रही हूँ, ताकि आप इस क्रीम को आसानी से बना सकें। इस रेमेडी को करने के बाद में आपने मुझे अपना रिव्यू जरूर देना है कि आपके ऊपर इसका रिजल्ट कैसा आया है। शेयर करिएगा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में, ताकि उनको भी इन रेमेडीज का बेनिफिट मिल सके। बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं किसी और बढ़िया सी रेमेडी में फिर से एक बार। बाय।